तो स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल Rohit tec पर। और आज हम बताएंगे कि अगर आपका फ़ोन realme का है और आपके फ़ोन में क्या हो रहा है कि बीच जो स्क्रीन है उसमें ऐड आ जा रहा है। ये देखो मैं जो इधर इधर स्वाइप करता हूँ उसके बाद ये देखो जो ऐड है हम लोगों का, ये इसी तरह का ऐड मेरा बार बार बीच में आ जा रहा था। तो ये प्रॉब्लम किस चीज़ से हो रही है ये बात मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये जैसे मैं क्लिक करता हूँ ये देखो मुझे प्ले स्टोर में लेके चला जाता है। ये प्रॉब्लम मेरे साथ बार बार हो रही थी, बार बार बीच में ऐड आ जा रहा था। मैं कभी रीस्टार्ट कर रहा था, थोड़ी देर के लिए ऐड रुक रहा था, फिर वो चालू हो जा रहा था। तो मैंने इसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या किया कि ये देखो, पहले आपको कुछ करना नहीं है, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स को खोल लेना है। ये सभी फ़ोन्स पे अप्लाई हो सकता है, ठीक है, आपका जो भी फ़ोन हो। तो हम लोगों को इसमें ऐप्स में जाना है और किसी अदर फ़ोन में और, और कोई दिखाता है ऐप्स या ऐप मैनेजमेंट तो उसमें जा सकते हो। ऐप मैनेजमेंट में हम लोगों को जाना है। ऐप मैनेजमेंट में जाने के बाद ये देखो सभी जो ऐप्स है उनके आगे नाम और कलर्स दिखाई दे रहे हैं, ये देख रहे हैं ना, उनके आइकॉन्स दिखाई दे रहे हैं कि कौन-कौन से ऐप हैं, ठीक है। ये देखो ये जितने भी ऐप्स और गेम्स हैं यहाँ पर उनके नाम और ये दिखाई दे रहे हैं, पर जो टॉप में है ये देखो सिर्फ वाइट कलर का है, इनविजिबल टाइप का। इस पर इनविजिबल पे के क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे आप देखो यहाँ पर ये अनइंस्टॉल का ऑप्शन आता है। इसको सिंपली कुछ करना नहीं है, हम लोगों को अनइंस्टॉल कर देना है। जैसे ही अनइंस्टॉल करोगे, यहाँ पर ओके कर दिया हम लोगों ने। ओके करने के बाद ये देखो ऐप जो है ये टॉप में चला गया है हम लोगों का, और वहाँ से वो इनविजिबल जो ऐप था वो हट गया है, यानी कि डिलीट हो गया है। तो जैसे ही डिलीट होगा ये आपका ऐड वाला प्रॉब्लम जो है ये तुरंत ही सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई अगर प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर तुरंत ही रिप्लाई करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।